हेलो गाइस, आज हम इस वीडियो में RELIANCE INDUSTRIES LTD SHARE के बारे में बात करेंगे। जो शेयर का प्राइस है वो two thousand three hundred eighty रुपये है और इस शेयर ने आज two point forty four percent के रिटर्न्स दिए हैं। वहीं अगर हम पाँच दिन पहले की बात करें तो पाँच दिन पहले जो शेयर है उसने two point thirty nine percent के रिटर्न्स दिए हैं। वन मंथ की बात करें तो वन मंथ में शेयर में two point sixty two percent की गिरावट आई है। सिक्स मंथ की बात करें तो सिक्स मंथ में जो शेयर है उसमें ten point twenty three percent की गिरावट आई है। ईयर टू डेट की अगर हम बात करें तो ईयर टू डेट में जो शेयर है उसमें seven point sixty one percent की गिरावट आई है। वहीं अगर हम मैक्स में ऑल टाइम की बात करें तो ऑल टाइम में जो शेयर है उसने four thousand three hundred eighty nine percent के रिटर्न्स दिए हैं। बात करें इस शेयर के बिड क्वांटिटी और आस्क क्वांटिटी की, जो शेयर का पेइंग प्रेशर है वो three thousand eight hundred forty six है। वहीं जो सेलिंग प्रेशर है वो ज़ीरो है, यानी कि इस शेयर में जो बेइंग प्रेशर था वो ज़्यादा था और इस शेयर की डिमांड भी ज़्यादा थी। शेयर के बुक वैल्यू, फेस वैल्यू और बीटा को देखें, जो शेयर की बुक वैल्यू है वो one thousand three hundred twenty nine रुपये पॉइंट फिफ्टी सेवन है। वहीं जो फेस वैल्यू है वो टेन रुपये है जो कि पॉजिटिव है। और बात करें शेयर के बीटा की तो वो वन पॉइंट ज़ीरो एट है जो कि बढ़िया है। शेयर के डिलीवरी एंड वॉल्यूम की बात करें, जो शेयर की वॉल्यूम है टुडे की वो सिक्सटी सेवन लाख है, यस्टरडे की fifty one lakh, one week average की एटी लाख और वन मंथ एवरेज की एटी वन लाख। इस शेयर के डिलीवरी की बात करें तो यस्टरडे जो शेयर की डिलीवरी है वो twenty seven lakh fifty two point seventy four percent की है, वन वीक एवरेज की fifty three lakh sixty five point eighty nine percent की और वन मंथ एवरेज की जो डिलीवरी है वो fifty four lakh sixty six point forty one percent की है। शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल की बात करें, जो इस शेयर का हाईएस्ट रेजिस्टेंस है वो two thousand three hundred eighty रुपये पॉइंट एटी थ्री पैसे है और वहीं जो लोएस्ट रेजिस्टेंस है वो two thousand three hundred forty four रुपये पॉइंट थर्टी एट पैसे है। और इस शेयर का जो हाईएस्ट सपोर्ट है वो two thousand three hundred seven रुपये पॉइंट नाइन्टी थ्री पैसे है। वहीं जो लोएस्ट सपोर्ट है वो two thousand two hundred seventy one रुपये पॉइंट फोर्टी एट पैसे है। शेयर के बल्क डील की बात करें तो सत्ताईस मार्च दो हज़ार बीस को कंपनी के one point thirteen percent share है उनकी परचेसिंग हुई थी और उसी दिन one point twenty eight percent share है उनकी सेलिंग हुई थी और सत्ताईस मार्च के बाद इस शेयर में कोई भी बल्क डील देखने को नहीं मिली है।